आज के वीडियो में आप देखेंगे कि कैसे हम कुछ सरल तरीकों को अपना कर घर पर ही कुछ की दिनों में इलाइची के बीजों से इलाइची की पौद तयार कर सकते हैं इलाइची या इलाइची जिमजी वारसी परिवार के एलितारिया और अमोमम प्रजाती के विभिन बौधो के बीजों से उत्पादित एक मसाला है इलाइची के पेड का वैग्यानिक नाम एलेटिरिया काडमोम है वर्तमान समय में इलाइची की खेती भारत के कई क्षेत्रों में की जा रही है तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक और कमेंट करना ना भूले इलाइची को हम ओनलाइन या अच्छे स्टों से खरीज सकते हैं उसके बाद मैं इलाइची के अंदर के बीच निकाल लूँगा अच्छे सकते हैं कर दो कर दो कर दो कि उसके बाद लोटे का पानी दूंगी इलाइची के दानों को एक दिलास में डाल दीजिए कर दंगी बाद दूंगी इलाइची के दिलाइची इलाइची के दानों चकर देने तो मैं एक दिन बाद पानी का गिलास फेक डूंगा कर दो जा सकता है इसके बाद दानों को कपड़े के तुकड़े पर रगड़ कर साफ कर ले अच्छी पौत तयार करने के लिए अच्छी पौत कर लेगज है अच्छे बीच किसे चुनना चाहिए? फिर मैं बीजो को कागज में लपेट दूंगा उसके बाद मात्रा में पानी देना चाहिए इसके बाद हम एक एर डाइट कंटेनर लेंगे इसमें कागज लपेट दे और बीज को किसी एर टाइट कंटेनर में रख दे साथ दिनों के बाद मैं दिखूंगा कि बीज अनकुरित हो गए है इसके बाद में पानी अनकुरित हो अनकुरित हो गए है उसके बाद कोको पीट के साथ मित्ती लूँगा मैं तब में मित्ती दालूँगा अनकुरित हो अनकुरित हो गए है अनकुरित हो अनकुरित हो गए है अनकुरित हो अनकुरित हो अनकुरित हो गए है उसके बाद मैं बीट लगाओगा अनकुरित हो अनकुरित हो गए है अनकुरित हो अनकुरित हो अनकुरित हो गए है उसके बाद मात्रा में पानी देना चाहिए अनकुरित हो अनकुरित हो गए है अनकुरित हो अनकुरित हो अनकुरित हो गए है 25 दिन बाद आप देखेंगे कि दो छोटी हरी पत्तिया निकल आई है कि दोली स्थादी को करते है कि अनकुरित है 20 दिनों के बाद मैं देखूंगा कि पौधे थोड़े और बड़े हो गए है 30 दिनों के बाद आप देखेंगे कि अनकुर बहुत बोरस हो गए है लेकिन दोस्तों इसे मानसून की शुरुआत में करना बहतर होता है इसना आप अपिनिका बाद में तीन पौधे लूज़े और उसके बाद मैं तीन पौधे लुटता है और टब बदल दूंगा मैं टब में एक पौधा लगाऊंगा कुछ दिनों बाद मैं देखूंगा कि पौधा बड़ा हो गया है उसके बाद आवश्यक तानुसार पानी दूंगी मैं टब को हलकी छाया वाली जगह पर रखूंगा इलाइची दक्षन एशिया और इंडोनेशिया की मूल निवासी है वे अपने छोटे बीच फली से पहचाने जाते हैं इलाइची के लिए उप्योब की जाने वाली प्रजातिया पूरे उश्यकटी बंधिया और उपोश्यकटी बंधिया इशिया में स्थानीय रूप से उप्योब की जाती है इलाइची का उप्योब भोजन और पे दोनों में और उश्यकटी रूप से स्वाद बढ़ाने और खाना पकाने के मसाले के रूप में किया जाता है इसका उप्योब धूम्डपान में भी किया जाता है फिर दोस्तों ने इलाइची के बीज से पौध बनाने की पूरी विधी देखी आज के वीडियो में आपने देखा कि कैसे हम कुछ सरल तरीकों को अपना कर घर पर ही कुछ की दिनों में इलाइची के बीजों से इलाइची की बौध तयार कर सकते हैं यदि आपको वीडियो पसंद आए और इससे लाब हो तो प्रिपया वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल के नए वीडियो सबसे पहले पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें तुरंत बगल में घंटी का चिन्ह बजाएं धन्यवाब झाल करें य divisмет कि इैनल के को चैनल के कुछ सब्सक्राइब चैनल के की वाइब झाल वार्शका के को πê встречा झाल झाल